हाय फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं filmykhichdi, मैं हूं रूना आशीष और आज हम बात करने वाले हैं इन Standup Comedians के पुलिस स्टेशन में इन दिनों इतने चक्कर क्यों लग रहे हैं और क्यों कहा जाता है कि it's not a joke. पूरी बात होगी, लेकिन उसके पहले प्लीज़ सब्सक्राइब filmykhichdi। फ्रेंड्स, इन दिनों में बहुत सारे comedians, standup comedians specially नज़र आए हैं जो कि पुलिस के चक्कर लगा रहे हैं। हाल ही में साल के शुरुआत में ही munawar faruqui नाम के एक Standup Comedian हैं जो कि indore में परफॉर्म कर रहे थे और उसके बाद indore की जेल में बंद हैं अभी। और निचले कोर्ट ने भी कहा है वहाँ के कि अभी तो बेल नहीं मिल सकती है। इनफैक्ट ये बात high court में जानी है और इस विषय पे जो उनके डिफेंस के लॉयर हैं अंशुमन श्रीवास्तव और एडवोकेट अंकित दिघे, मेरी अंकित एडवोकेट इनसे बात हुई है, उन्होंने कहा है कि केस फाइल कुछ एक कागजात हैं, जब तक वो पूरे हो जाएंगे और जैसे ही कोर्ट के समक्ष आ जाएंगे उसके बाद कोर्ट जो भी राय दे और उसके बाद जो भी उनका निर्णय दे और फिर उसके बाद डिसाइड किया जाएगा कि लॉ के हिसाब से नेक्स्ट स्टेप क्या लिया जाएगा। एडवोकेट अंकित दिघे ने हमें ये भी बताया कि बेल एप्लीकेशन का मामला हाल फिलहाल ऑनरेबल high court में लंबित है। फ्रेंड्स, ये पहली बार नहीं है जब किसी भी comedian को इस तरीके से चक्कर लगाने पड़ रहे हैं और वो लीगल बैटल का शिकार कर रहे हैं। नाम सिर्फ गिनाना चाहूँगी कौन-कौन से ऐसे आए हैं। munawar के बाद kunal kamra आए हैं, जिन्होंने हाल ही में पिछले साल 18 नवंबर के आसपास का समय है जब उन्होंने सुप्रीम कोर्ट India पर अपनी टिप्पणी दी थी। ओके, agrima Joshua नाम की comedian है। जुलाई 2020 में उन्होंने जो मुंबई में अरब सागर में शिवाजी स्टैचू बनने जा रहा है, जो कि शायद दुनिया का अपने तरीके का एक अलग स्टैचू और देश की नई पहचान और नई खूबसूरत चीज़ बन जाए, उसके बारे में टिप्पणी दी थी। उसके बाद tanmay bhatt तो आप जानते ही हैं कि किस तरीके से लता मंगेशकर और प्रधानमंत्री पर उन्होंने अपने विचार व्यक्त किए थे, इसलिए उनके ऊपर लीगल एक्शन लिया गया था। इसके बाद एक Standup Comedian surleen kaur पर ISCON वालों ने खुद ही मामला दर्ज करवाया, ये कहते हुए कि उन्होंने ISCON और पोर्नोग्राफी को लिंक करके दिखाया, जो कि कड़ी आपत्तिजनक बात है। फिर एक नाम है मासूम रजवानी, जो kunal kamra के साथ ही मिलकर हिंदुइज्म के बारे में जोक कर रहे थे, हिंदुत्व के बारे में जोक कर रहे थे। kiku sharda ने भी 2016 में बाबा राम रहीम के बारे में कुछ जोक किया था, जिसके बाद उन्होंने माफ़ी भी मांगी थी। फ्रेंड्स, अब आप सोच रहे होंगे इतने जोक्स क्यों करते हैं, अब इनका तो काम ही कॉमेडी है। अब एक चीज़ और बताती हूँ, जब भी कोई फिल्म होती है उसके लिए सेंसर बोर्ड होता है, जब भी कोई टेलीविज़न पर कोई शो आता है उसके लिए उस चैनल की पर्टिकुलर एक टीम होती है जो डूज एंड डोंट्स डिसाइड करती है कि क्या ऑन एयर जाने लायक है या नहीं है, या क्या नहीं बोलना है। लेकिन इन Standup Comedians के ऊपर कहीं कोई ऐसा समझदार शख्स बैठा नहीं होता, तो उनकी जो इच्छा होती है वो वैसा लिखते हैं और वो वैसा ही परफॉर्म करते हैं, ये मानकर चला जाता है, या फिर वो कहीं किसी से लिखवा लेते हैं तो बात अलग है।
अब ऐसे में बात ये आती है कि 19 जो आर्टिकल है 19(1 जिसमें का कहा जाता है कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता हो, हर एक को कुछ भी बोलने की आज़ादी है जो उसके दिल में आता है। लेकिन फ्रेंड्स, हर एक को कुछ भी बोलने की आज़ादी, लेकिन कुछ भी बोलता ना फिरे, इस बात की भी ध्यान रखने की बात ज़रूरी हो जाती है। अब इसमें सोचने वाली बात ये आती है कि किस चीज़ को टॉलरेट किया जाए और किस चीज़ को टॉलरेट ना किया जाए। तो ऐसे में एनएसडी के पास आउट यानी नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के पास आउट मेरे एक बहुत करीबी मित्र हैं गुंजन जोशी, कई reality shows, non fiction, fiction shows लिख चुके हैं। मैंने उनसे बात की तो उनका कहना था कि अगर कोई चुटकुला है तो सामने वाले को वो हंसाए नहीं और परेशान कर दे तो वो चुटकुला या लतीफ़ा नहीं कहलाता है। और अगर किसी भी व्यक्ति के रिलीजियस या उसके दिल की किसी सेंटिमेंट्स को हर्ट हो रहा हो तो मैं ऐसे विषय से दूर रहता हूँ, because it is not a joke. Friends, इस पूरे मामले पर आपका क्या कहना है मुझे लिख कर बताइए। क्या इनके ऊपर कोई सेंसर बोर्ड होना चाहिए या इन्हें अपनी स्क्रिप्ट पास करवानी चाहिए या नहीं करवानी चाहिए, या फिर यूं ही it is okay, it is just like a joke कह के बात को ठंडा कर देना चाहिए? बताइएगा ज़रूर। जय हिंद।